A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में और एक नई वैकेंसी का अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, BPSC ने नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया है एक LDC पोस्ट के लिए। अब 12वीं पास भी छात्र यहां पर BPSC का एग्जाम दे पाएंगे, क्योंकि ये एग्जाम BPSC कंडक्ट करा रही है, तो BPSC का एग्जाम दोस्तों नए छात्र भी दे पाएंगे जो कि 12th पास कर रहे हैं। LDC यानी कि लोअर डिविजनल क्लर्क का पोस्ट है और सैलरी अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे तो 19,900 से स्टार्टिंग होगी आपकी सैलरी और 63,200 तक की सैलरी आपकी हो सकती है। शैक्षणिक योग्यता आपको बता दिया यहाँ पे कि इंटरमीडिएट है, लेकिन कुछ टेक्निकल नॉलेज भी आपको होना चाहिए यहाँ पे फॉर्म को भरने से पहले। चलिए जानते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखकर हम सारा डिटेल आपको बताएंगे, वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम का लिंक मैंने चैनल के अबाउट में दे रखा है, यहाँ से आके इसका पीडीएफ और इसका सारा लिंक जो मैं यहाँ पे शेयर कर देता हूँ, तो आप हमारा टेलीग्राम भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों अगर हम BPSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको अभी थोड़ी देर पहले एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपडेट किया गया यहाँ पे। जी हाँ दोस्तों, एडवर्टाइजमेंट संख्या है यहाँ पे चार दो हज़ार इक्कीस का और इसके लिए इंस्ट्रक्शन दिया गया कि कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, तो मैं इसका एक अलग से वीडियो भी बना दूंगा आप लोगों के लिए। एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे जारी कर दिया गया है दोस्तों, आप इंपॉर्टेंट नोटिस भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पे हम लोग देखते हैं आपके लिए क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोटिस में बोला गया है, फिर इसका एडवर्टाइजमेंट देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि जो भी छात्र इच्छुक उम्मीदवार है, 24 पदों की टोटल वैकेंसी है और इस वैकेंसी के लिए आप जो 12वीं पास छात्र हैं वो आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने का प्रक्रिया 19 मार्च से होगा, 16 अप्रैल तक इसको आवेदन किया जाएगा दोस्तों। तो मात्र 24 पदों की वैकेंसी है। यहाँ ये मत सोचिएगा कि वैकेंसी कम है, लेकिन आवेदन जरूर कीजिएगा। LDC का ये पोस्ट है दोस्तों, जिसके लिए आपको यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करना है। तो चलिए अब मैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है उसको डाउनलोड कर लेता हूँ और यहाँ पे इसके बारे में सारा डिटेल डिस्क्रिप्शन में बताता हूँ दोस्तों। तो देखो यहाँ पे आपके लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है ये एडवर्टाइजमेंट संख्या चार दो हज़ार इक्कीस का है, 24 पदों की टोटल वैकेंसी है। जी हाँ दोस्तों, जिसका विवरण यहाँ पे नीचे दिया गया है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो सीटें हैं आपको बताई गई हैं। यहाँ महिलाओं को 35% का आरक्षण यहाँ पे है, तो 9 सीट तो महिलाओं के लिए रिजर्व है इन 24 सीटों में। जी हाँ दोस्तों, कैटेगरी वाइज चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे जनरल के लिए 10 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 3 है, अनुसूचित जाति के लिए 3 है, अनुसूचित जनजाति के लिए 1 है और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 2 है, पिछड़ा वर्ग के लिए 4 है और पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए 1 है। तो टोटल मिला के यहाँ पे 24 सीटों का विवरण दिया गया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि स्वतंत्रता सेनानी के लिए कोई सीट रिजर्व नहीं यहाँ पे रखा गया है, सिर्फ एक आपको पीएच कोटे में सीट रखा गया है जो कि दृष्टिबाधिता से बिलोंग करते हैं। दोस्तों अगर वेतन की बात कर ले यहाँ पे तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे, जी हाँ, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक की सैलरी आपको यहाँ पे मिल सकती है, यानी कि बेसिक स्टार्ट आपका लेवल टू का होगा। ये ध्यान रखिएगा, इंटरमीडिएट बेस आपका ये जॉब अप्लाइड है। तो दोस्तों यहाँ पे जॉब अप्लाई कीजिएगा जो भी छात्र इंटरमीडिएट हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ तकनीकी योग्यता भी मांगी जा रही है, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बता दिया कि जो भी छात्र कंप्यूटर संचालन और कंप्यूटर टंकन जानते हैं, यानी कि टाइपिंग जानते हैं कंप्यूटर पे, हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही में ही, तो वो आवेदन भी जरूर करेंगे। दोस्तों यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता के साथ संबंधित सभी प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन भरते समय सोलह चार अप्रैल के पूर्व निर्गत होने चाहिए, अन्यथा उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। यानी कि 16 अप्रैल से पहले आपका सारा जो डिग्री है इंटरमीडिएट का और कंप्यूटर वाला वो कंप्लीट रहना चाहिए, आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए सब कुछ। नहीं तो उसके बाद का होगा होगा तो ऐसा नहीं कि मतलब आपके पास रिजल्ट नहीं आया है आपने भर दिया फॉर्म, तो ऐसे में आपका उम्मीदवारी रद्द कर दिया जाएगा। ठीक है, तो उम्र सीमा यहाँ पे निर्धारित किया गया है अठारह साल न्यूनतम एज है और सैंतीस साल जो कि यहाँ पे दे दिया गया है दोस्तों कि आवेदन करने का उम्र सीमा है। पिछड़ा वर्ग है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग है तो चालीस साल, जो कि महिलाएं भी यहाँ पे चालीस साल तक आवेदन कर सकती हैं। अनुसूचित जाति जनजाति के लोग जो हैं बयालीस साल तक आवेदन कर सकते हैं। तो उम्र सीमा की कोई ज़्यादा टेंशन है नहीं यहाँ पे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यहाँ पे जो भी S C S T category से आते हैं उनको पाँच साल का छूट भी दिया जाएगा। ओके, खैर यहाँ पे अगर हम बात कर ले दोस्तों अगले चरण की, तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं अगला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उस पर हम चर्चा कर लेते हैं आपको यहाँ पे। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आरक्षण वाली सारी चीज़ें बताई गई हैं आपको। अच्छा, यहाँ पे दोस्तों फॉर्म को फीस भरने के लिए छः सौ रुपये आपसे चार्ज लिया जा रहा है। तो फॉर्म फीस भरना है, ध्यान से देखिएगा, छः सौ रुपये लग रहा है, तो चौबीस पोस्ट है, ये भी सोच के ही भरिएगा। बाकी डेढ़ सौ रुपया अदर कैटेगरी वाले स्टूडेंट से लग रहा है, जैसे कि अनुसूचित जाति जनजाति जो महिला वर्ग हैं बिहार से हैं उनसे डेढ़ सौ रुपये लिए जा रहे हैं, दिव्यांग कोटे से हैं उनसे भी डेढ़ सौ रुपये लिए जा रहे हैं। दोस्तों अन्य सभी उम्मीदवारों से ये छः सौ रुपये लगेगा और इसके लिए अदर स्टेट के स्टूडेंट भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं भाई, यहाँ पे कोई भी उनके लिए दिक्कत वाली बात होगी नहीं। और फॉर्म भरते समय अपने सारे ओरिजिनल कॉपी रखिए अपने पास, और जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो ओरिजिनल कॉपी सारे ले जाने होंगे। जो भी आपके आवेदन करते समय डिटेल होंगे वो आपके टेंथ से स्टार्ट होकर आपका एज क्राइटेरिया मापा जाएगा, तो मैट्रिक का सर्टिफिकेट, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट आपके पास होना जरूरी है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों आपका एग्जामिनेशन फी मैंने बता दिया है। आवेदन करने का तिथि है 19 मार्च से लेकर 16 अप्रैल तक आप आवेदन कर लीजिएगा। पेमेंट सब कुछ मैं बता दूंगा आपको फॉर्म भर के भी, इसके लिए उसके लिए कोई चिंता करने की आपकी जरूरत नहीं है दोस्तों। अच्छा दोस्तों, इसका जो आपका एग्ज़ाम होगा, बिल्कुल एग्ज़ाम होगा, तो यहाँ पे इसका सारा डिटेल प्रक्रिया दिया हुआ है, मैं आपको दिखला देना चाहता हूँ यहाँ पे। तो पैरा नंबर सिक्स पे आएंगे तो चयन प्रक्रिया का अपडेट यहाँ पे दिया गया है। लिखित परीक्षा होगी, दो चरणों में आयोजित की जाएगी, जिसमें कि प्रथम चरण में आपका पीटी होगा, दूसरे चरण में आपका मुख्य परीक्षा होगा। प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा दोनों ही वस्तुनिष्ठ होंगे, यानी कि दोनों ही आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा यहाँ पे। प्रारंभिक परीक्षा अगर बात कर ले दोस्तों, प्रारंभिक परीक्षा एक पत्र होगा सामान्य ज्ञान का, और दूसरा होगा दोस्तों यहाँ पे सामान्य विज्ञान और गणित से रिलेटेड होंगे, जो कि पचास पचास नंबर के पूछे जाएंगे। तीसरा पेपर होगा आपके कम मानसिक क्षमता जांच का, यानी कि आपका रीजनिंग मेंटल एबिलिटी टेस्ट होगा यहाँ पे। तो ये तीन खंड में आपका पहला जो है प्रारंभिक परीक्षा टेस्ट होगा।
दोस्तों वही यहाँ पे आपको बता दें कि हर अंक के लिए निगेटिव मार्किंग भी रखा जाएगा, चार अंक निर्धारित किया जाएगा एक उत्तर पे। तो जाहिर सी बात है ढाई दो घंटे पंद्रह मिनट का ये एग्जाम होगा और यहाँ पे आपको हिंदी अंग्रेजी दोनों ही माध्यम में आपको परीक्षा ली जाएगी। तो ये तो हो गया एग्जाम पैटर्न दोस्तों। इसके बारे में भी सारा डिटेल मैं आपको अलग वीडियो में बना के बताऊंगा, इसका सिलेबस क्या होगा। जो भी प्रारंभिक परीक्षा है पुस्तक सहित ले जाएगी, यानी कि आप परीक्षा में पुस्तक ले जा सकते हैं, जो भी एक मान्यता प्राप्त पुस्तक होगा, जो भी विषय से आप यहाँ पे आवेदन करेंगे उसके लिए छूट दी, दी गई है। यहाँ पे हस्तलिखित छाया प्रति ले जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। पुस्तक और अतिरिक्त किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण यहाँ पे नहीं ले जाने को मिलेगा। तो प्रारंभिक परीक्षा में पुस्तक सहित ली जाएगी, तो यहाँ पे एक तो पुस्तक ले जा सकते हैं, उसके लिए यहाँ पे आपको आदेश दिया गया है। सिलेबस जो है आपका दोस्तों कुछ इस तरह से है, यहाँ पे देख सकते हैं सामान्य अध्ययन में क्या क्या पढ़ना है, तो इसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो भी बना के दे दूंगा। लेकिन ये नोटिफिकेशन आया हुआ है, ये सारा डिटेल मैं आपको बता दिया हूँ यहाँ से, तो आप आवेदन ज़रूर कर लेंगे जो भी छात्र यहाँ पे आवेदन करने के योग्य हैं और इच्छुक उम्मीदवार है। लेकिन ध्यान रखिएगा कंप्यूटर में आपको नॉलेज होना चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, आवेदन करते समय अपना फ़ोटो जो है चार फोटो रखिएगा, जो कि मांगा भी जाएगा वही फ़ोटो आपसे आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय, और वो सभी के सभी नए फ़ोटो होना चाहिए, यानी कि नए तिथि मतलब आपका नया खिंचा हुआ फ़ोटो होना चाहिए, ज़्यादा पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा इस बात का। ओके दोस्तों, तो ये सारा डिटेल तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन रजिस्ट्रेशन करते समय अपना फ़ोन नंबर और अपना ईमेल आईडी दोनों ही एक अपना जरूर रखिएगा, साइबर कैफे वाले का मत दे दीजिएगा। बहुत सारे छात्र फॉर्म भर के पछता रहे हैं बिहार दरोगा बिहार सिपाही में, तो यहाँ पे वो गलती मत कीजिएगा, जल्दबाजी में कोई भी कदम मत उठाइएगा, आराम से फॉर्म भरिएगा। मैं आप फॉर्म भरने का तो पूरा तरीका बता दूंगा, एक एक करके आप घर बैठे मोबाइल से ही फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारा डिटेल है दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से जो कि मैंने आपको बताया है। योग्यता संबंधी चीज़ें मैं आपको सब कुछ बता दिया है, और बाकी सिलेबस के ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा इसका, और फॉर्म कैसे भरना है एक और वीडियो बना दूंगा, दो वीडियो और बना दूंगा इसके रिगार्डिंग। आप लोग वीडियो को देखें और शेयर करें, कम से कम शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी छात्र इसके लिए आवेदन कर सके जो भी इसके लिए उम्मीदवार यहाँ पे अभी अपनी उम्मीदवारी रखते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, यहाँ से जो भी अपडेट मुझे मिल पाए हैं हमने आप तक साझा किए हैं, आप इस वीडियो को शेयर जरूर करेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।